कभी आपने अपना सेल्फ कंट्रोल खो दिया है? या हिंदी में यदि हम कहें आत्म संयम यदि यही प्रश्न मैं अपने आप से पूछूँ तो कई बार I lost my self control कई बार मैंने अपना आत्म संयम खुद का कंट्रोल खुद का नियंत्रण खो दिया। आइदर किसी के गुस्से होने के द्वारा, किसी के ऊपर बहुत क्रोधित होने के द्वारा, या किसी चीज़ को पाने के लिए, सब कुछ करने के लिए सेल्फ कंट्रोल नहीं होता है। और कभी-कभी हम लोग बोलते हैं ना कि दिल है जो मानता नहीं। जी हाँ, और आज मैं इसी के संबंध में आपके सामने आ, कुछ बातें रखने की कोशिश करूँगा कि जब हम सेल्फ कंट्रोल की बात करते हैं तो सेल्फ कंट्रोल का मतलब क्या है आपके जीवन के लिए, मेरे जीवन के लिए क्या है सेल्फ कंट्रोल? आत्म संयम क्या है? आत्म संयम वो एक प्रकार की आत्मिक क्रिया है जो पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से मैं उस पर नियंत्रित कर सकता हूँ, और ये सिर्फ और सिर्फ पवित्र आत्मा के द्वारा ही हो सकता है जब मेरा अंदर का जो मनुष्यत्व है वो बिल्कुल नियंत्रित हो सके। कई बार ऐसे अट्रैक्शंस आते हैं, खिंचाव आते हैं, चाहे हो सकता है अपोजिट सेक्स का भी हो या मोबाइल का हो या किसी के साथ लेना देना हो, हम कभी-कभी आत्मसंयम खो देते हैं और बाद में शायद इसको रियलाइज करते हैं कि अरे यार बहुत गलती हो गई। कई बार फिजिकल एपेटाइट जो हमारे शरीर में से निकलता है, ईर्ष्या, जलन, ये प्रकार की, इसमें इसके लिए हमें आत्मसंयम की अत्यंत आवश्यक है। मैं आपके लिए कुछ पदों को इसी से संबंध पढ़ने की कोशिश करूँगा कि जब हम बात करते हैं आत्मसंयम की या सेल्फ कंट्रोल की बात, तो परमेश्वर का वचन इसके बारे में क्या कहता है। मैं आपके लिए पहले पढ़ूँगा दूसरा तिमोथी उसका तीन अध्याय और तीन पद। दूसरा तिमोथी उसका तीन अध्याय और तीन पद, बल्कि तीन पद नहीं, मैं <laughs> एक पद से पांच पद तक पढ़ूँगा।
कि जिस प्रकार से हमारी जो जनरेशन है, हमारी जो पीढ़ी है, जो कि अंत के समय की पीढ़ी है, किस प्रकार की होगी जहाँ पर हमें अपने आप पर कंट्रोल नहीं होता है। और जो हमें चीज़ चाहिए, जिनको जैसे भी चाहिए, हम खींच तान करके उसको लेने की कोशिश करते हैं। मैं आपके लिए पढ़ूँगा परमेश्वर के वचन से दूसरा तिमोथी उसका तीन अध्याय एक से पाँच पद। सुनिए वचन क्या कहता है। पर यह जान रख कि अंत के दिनों में कठिन समय आएँगे, क्योंकि मनुष्य स्वार्थी, धन का लोभी, डिंगमार, अभिमानी, निंदक, माता-पिता की आज्ञा टालने वाले, कृतघ्न, अपवित्र, दया रहित, क्षमा रहित, दोष लगाने वाले, असंयमी, कठोर, भले के बैरी, विश्वासघाती, हठी, अभिमानी और परमेश्वर के नहीं वरन सुख विलास ही के चाहने वाले होंगे। वे भक्ति का भेष तो धरेंगे पर उसकी शक्ति को न मानेंगे, ऐसों से परे रहना। बहुत ही जबरदस्त एक अंदर का जो पुराना मनुष्यत्व है उसके बारे में यहाँ पर हम परमेश्वर के वचन में पढ़ते हैं। और ये जितना भी मैंने शब्द यहाँ पर पढ़ा, आ, बहुत नकारात्मक चीज़ें हैं जो एक मसीह जीवन के लिए बहुत घातक हो सकता है। और इन सबों में सेल्फ कंट्रोल, आत्म संयम की बहुत जरूरत है। आजकल लोग झगड़ा क्यों करते हैं? सेल्फ कंट्रोल को छो-, खो देते हैं, आत्म संयम को खो देते हैं, अपने आप पे से बाहर आकर के बहुत लड़ाई झगड़ा करते हैं। क्या ये मसीह जीवन का फल है? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। और मेरी ऐसी आशा है कि आपके जीवन में ऐसा नहीं है, और मेरी ये प्रार्थना है कि मैं अपने जीवन में कभी ऐसा ना करूँ। तो हम देखते हैं कि किस प्रकार से ये जो परिभाषा है कि पवित्र आत्मा के द्वारा जो मेरा आत्म संयम है वो पवित्र आत्मा के कंट्रोल से मैं उसको, आ, नियंत्रित कर सकता हूँ। और इसी बात को हम फिर से मैं पढ़ूँगा रोमियो की पत्री उसका आठ अध्याय और पाँच से आठ पद। रोमियो की पत्री और उसका आठ अध्याय पाँच से आठ पद। इन पदों में हम देखते हैं कि किस प्रकार से जो शरीर की जो अभिलाषाएँ, शरीर का जो प्रॉम्प्टिंग है, जो धक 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 करके हमारे जीवन में आ, वो अभिलाषाएँ लाता है, वो इच्छाएँ लाता है, पैदा करता है, आ, जो आ, हमारे शारीरिक जीवन को, आत्मिक जीवन को नष्ट कर देगी। और इसी के बारे में आपके लिए पढ़ूँगा रोमियो उसका आठ अध्याय और उसका पाँच से आठ। सुनिए परमेश्वर का वचन क्या कहता है। क्योंकि शारीरिक व्यक्ति शरीर की बातों पर मन लगाता है, परंतु आध्यात्मिक व्यक्ति आत्मा की बातों पर मन लगाते हैं। शरीर पर मन लगाना तो मृत्यु है, परंतु आत्मा पर मन लगाना जीवन और शांति है। क्योंकि शरीर पर मन लगाना तो परमेश्वर से बैर रखना है, क्योंकि ना तो परमेश्वर की व्यवस्था के अधीन है और ना हो सकता है। पर जो शारीरिक दशा में है, वे परमेश्वर को प्रसन्न नहीं कर सकते। तो मेरे प्रियो, हम यहाँ पर देखते हैं कि जो आत्मिक दशा में होते हैं, वे अपने आप का सेल्फ कंट्रोल या आत्म संयम ज़रूर करते हैं। क्योंकि देह जो है वो बार बार माँगता है कुछ ऐसी चीज़ें जो हमारे देह को प्रसन्न करे, सुख, विलास दे, एक प्रकार का प्लेजर दे। ये जो है कभी कभी हमारे सेल्फ कंट्रोल में बाधा डालता है और ये कहता है कि मुझे चाहिए, ये शरीर जो है मुझे चाहिए, ऐसा बोलता है। और कभी कभी आजकल आप जानते हैं कि किस प्रकार से आ, कुछ रिलेशनशिप, लिविंग रिलेशनशिप जिसे हम कहते हैं, दो अपोजिट सेक्स में होते हैं, तो वो अपने आप को जो यौन की जो इच्छाएँ हैं उसको कंट्रोल नहीं कर पाते और गलत रीति से उसको इस्तेमाल करते हैं, अपना सेल्फ कंट्रोल खो देते हैं। क्या ये परमेश्वर की दृष्टि में सही है? क्या ये समाज की दृष्टि में सही है? क्या ये पारिवारिक दृष्टि से सही है? एक आपका विवेक खुद ही बताएगा कि ये बिल्कुल गलत है। और इसीलिए हम देखते हैं कि जब हम सेल्फ कंट्रोल की बात करते हैं तो हमें ये ध्यान में रखना है कि कई चीज़ें हमारे जीवन में आती हैं और हमारे जीवन को ललचाती हैं। मेरे जीवन में कई बार ऐसा हुआ, शायद आपके जीवन में भी ऐसा हुआ। क्या मेरा जीवन उसको कंट्रोल में रखता आत्म संयम है? हम्म या एकदम बर्स्ट हो जाते हैं, हाँ मुझे अभी चाहिए, या गुस्से में एकदम से। नहीं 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 नहीं, ये एक परमेश्वर का जो जन है ना, जो पवित्र आत्मा से चलता है, जिसमें पवित्र आत्मा का नियंत्रण है, उसके जीवन में आत्म संयम होता है। मैं आपके लिए पढ़ूँगा जो fruit of the Holy Spirit है या पवित्र आत्मा के जो फल हैं, वो उनमें से एक है सेल्फ कंट्रोल या आत्म संयम। चलिए मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ। गलतियों उसका पाँच अध्याय बाईस से तेईस पद। गलतियों उसका पाँच अध्याय बाईस से तेईस पद। सुनिए, आत्मा का फल क्या है? और विशेष करके यहाँ पर संयम भी आता है। यह है आत्मा का फल। पर आत्मा का फल प्रेम, आनंद, शांति, धीरज और दया, भलाई, विश्वास, नम्रता और संयम है। ऐसे ऐसे कामों के विरोध में कोई व्यवस्था नहीं। हाँ, जो प्रभु यीशु मसीह के हैं, उन्होंने शरीर को उसकी लालसाओं और अभिलाषाओं समेत क्रूस पर चढ़ा दिया है। यदि हम आत्मा के अनुसार जीवित हैं तो आत्मा के अनुसार चलें भी। ये है परमेश्वर का वचन आपके लिए और मेरे लिए कि किस प्रकार से हम आत्मा के फल में होकर के संयम और सेल्फ कंट्रोल हम कर सकते हैं। तो मैं आपके सामने कुछ प्रश्न रखना माँगता हूँ और उन प्रश्नों का आप अपने जीवन में अवलोकन करिए। सोचिए कि कहाँ तक मेरा जीवन आत्म संयम से भरा है, पवित्र आत्मा के फल से भरा है, मेरा जीवन सेल्फ कंट्रोल्ड है। परमेश्वर यही चाहता है कि मैं अपने जीवन को नियंत्रित करूँ पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से। सबसे पहले तो आपको ये प्रार्थना करना है कि प्रभु, मेरे जीवन में जो भी सेल्फ कंट्रोल की समस्या है, प्रॉब्लम है, आत्मसंयम की प्रॉब्लम है, मुझे कोई भी चीज चाहिए तो मुझे चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए मैं उसको ले के रहूँगा, रहूँगी। तो ये जो कंट्रोल की जो यहाँ पर प्रॉब्लम है, समस्या, वो परमेश्वर अपनी आत्मा के द्वारा आपको देगा। तो पहले तो आप प्रार्थना करिए कि पवित्र आत्मा आपको अपनी आत्मा से भरे और वचन के अनुसार चले। अब मैं कुछ प्रश्न आपके सामने रखना माँगता हूँ और इन प्रश्नों का जवाब आप खुद ही आ, आ, देना कि क्या मेरा जीवन पवित्र आत्मा के कंट्रोल से और आत्म संयम से भरा है। पहला प्रश्न, Do you give more time to spiritual pursuit than to pleasures of the world? क्या आप अपने जीवन में आत्मिक जीवन की ज्यादा पीछा कर रहे हैं या दुनिया की सुख विलास? अब इसका उत्तर तो आप ही दे सकते हैं, इसका उत्तर मैं दे सकता हूँ प्रभु के सामने, है ना। दूसरी बात, जब आपके जीवन में कोई ऐसे विचार आते हैं क्या वो गंदे विचार, खराब विचार, पापी से भरा पड़ा अश्लीलता वाले विचार, क्या मैं उन विचारों को परमेश्वर की आज्ञाकारी के सुपुर्द समर्पित करता हूँ, प्रभु यीशु मसीह की आज्ञा में सुपुर्द सुपर्वित करता हूँ कि नहीं? सुपुर्द करना है परमेश्वर की आज्ञा के अनुसार। मेरे कोई भी थॉट, अगर वो थॉट, वो विचार, कल्पनाएँ जो मेरे कंट्रोल से बाहर है, तो मुझे बोलना है, प्रभु मेरे जीवन को, मेरे थॉट को, मेरे विचारों को, मेरी कल्पनाओं को तो प्रभु जी कंट्रोल कर ले। कभी-कभी क्या होता है कि हम <laughs> मैं नहीं बोल रहा हूँ पेटूपन, कभी-कभी लोग बहुत खाते हैं, कंट्रोल नहीं बोल, कंट्रोल नहीं कर पाते। अरे यार मैं क्या करूँ, मेरे को कंट्रोल नहीं होता है, मेरे को खाना बहुत पसंद है। और जब ऐसा होता है तो ये बहुत अनहेल्दी भी होता है, है ना। और उसके साथ साथ क्या, ये तो हुआ शारीरिक आ, आ, समस्या कि बहुत खाना खा लिया ना, और उससे आपका हेल्थ खराब हो गया। क्यों? क्योंकि आप सेल्फ कंट्रोल नहीं कर पा रहे। आप उतना ही खाइए जितना आपके शरीर के लिए होता है। तो ये तो हुई शारीरिक बात। लेकिन दूसरा चीज़ है, कभी-कभी अश्लील चित्र देखने के लिए हम सेल्फ कंट्रोल जरूरत है। अश्लील चित्र तो हम देखे नहीं, लेकिन हमारा जो शरीर बोलता है देखो देखो देखो, अरे देखो, सब लोग तो देख रहे हैं ना, देखो तुम भी देखो, हाँ मूवीज देखो, आ, उल्टे सीधे पिक्चर देखो, आ, तो हमें सेल्फ कंट्रोल करना है यहाँ पर। जब इस प्रकार की थॉट आता है, इस प्रकार की विचारधारा जब हमारे जीवन में आते हैं, तो उसको हम प्रभु यीशु मसीह की आज्ञा के सुपुर्द कर दें। हाँ, ये बहुत जरूरी है, ठीक है। फिर ये भी आप देखिए कि क्या आपके जीवन में कोई एडिक्शन है, किसी प्रकार का लत पड़ा हुआ है, है? किसी प्रकार का, चाहे खैनी हो, तंबाकू हो, सिगरेट हो, सेक्सुअल यौन वाले पाप हो, जिससे आप छुटकारा पाने मांगते हैं, ड्रग्स हो, और भी कई चीजें हैं, लत पड़ गई। आप प्रभु के सामने रोएँ, गिड़गिड़ाएँ, प्रभु इन चीजों से तू मुझे छुड़ा, कंट्रोल करने में तू मेरी सहायता कर, ये शरीर में मा-, माँगता है, तू सहायता कर प्रभु। तो आप प्रार्थना करें। एक चीज जो आप कर सकते हैं, जो कभी-कभी मेरे को डिफिकल्ट होता है, लेकिन आप अगर कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, वो है फास्टिंग। फास्टिंग करें।
आ, और फास्ट रखें। फास्ट का मतलब उपवास। आप उपवास रखें आ, एक दिन दो दिन जितना हो सकता। तो उपवास करने से क्या होगा कि आपकी जो शरीर की जो इच्छाएँ हैं ना, वो धीरे, मतलब बुरी इच्छाएँ, बुरी लालसाएँ, अभिलाषाएँ, वो एक प्रकार से कमजोर होती जाएँगी। इसलिए प्रभु यीशु मसीह ने कहा, कभी-कभी कुछ ऐसी चीजें हैं जो बिना फास्टिंग के, बिना उपवास और प्रेयर के नहीं जाती है। तो आप ये ट्राई करिए, अगर आपके साथ कुछ ऐसी सेल्फ कंट्रोल वाली बात आती है, कुछ आपके जीवन में आप कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, तो अपने शरीर को शारीरिक रूप से थोड़ा कमजोर करें, और वो हो सकता है फास्टिंग के द्वारा, खाना ना खाएँ या एक बार का खाना खाएँ और तीन चार दिन ऐसे रहें, प्रार्थना करें, उपवास करें। तो उससे क्या होता है कि शारीरिक जो हमारे अंदर जो बहुत पेनिट्रेट करती है और बहुत स्ट्रॉन्ग मजबूत रीति से हमारे जीवन को कंट्रोल करती, जो इच्छाएँ, लालसाएँ, अभिलाषाएँ, तो उसको कमजोर करने में सहायता करती हैं फास्टिंग। और फिर प्रेयर, प्रार्थना तो आपको करना ही है। और फिर कभी-कभी हो सकता है कि आप बहुत गुस्से वाले व्यक्ति हो, मुझे नहीं पता, मेरी ऐसी आशा है कि आप ज़्यादा गुस्सा वाले ना हो, लेकिन कभी-कभी आ जाता है, मुझे भी आ जाता है कभी इस प्रकार के गुस्से जो मैं अनशंट बातें, उल्टी सीधी बातें बोल देता हूँ दूसरों को। बाद में मुझे इसका रियलाइज होता है कि यार मुझे ऐसा नहीं बोलना चाहिए, और जिस मुँह से मैं परमेश्वर की आराधना करता हूँ, अगर उसी में से कुछ ऐसी बातें निकले, गंदी बातें, खराब बातें, तो वो तो शोभा नहीं देती एक विश्वासी को। तो हमें होशियार रहना है कि हम आ, अपने एंगर को, अपने क्रोध को, अपने गुस्सा को हम पर हावी ना होने दे। फिर एक और चीज है जो आप कर सकते हैं, वो प्रश्न है, do you remove provisions for indulgences so you will not fulfil them? क्या आप ऐसी जगह जाते हैं, ऐसे लोगों से मिलते हैं, खराब या इस प्रकार की बातें, गंदी बातों के जो करते हैं उनसे मिलते, गंदे जोक्स, उल्टी सीधी मूवीज, अश्लीलता जो लोग देखते हैं, सिचुएशन ऐसा बैठ जाते हैं कंप्यूटर के सामने और फिर एक के बाद एक के बाद ये गंदे डायग्राम्स, पिक्चर देखते हैं। तो क्या आप ऐसा करते हैं? जब भी ऐसी इच्छा आती है तो एकदम से आपको क्या करना है? नहीं, मैं ऐसा नहीं करूँगी, मैं यहाँ नहीं बैठूँगी, मैं वहाँ नहीं बैठूँगी, है ना। इसके लिए बहुत ही अच्छा पद आप जानते हैं, भजन संहिता उसका पहला अध्याय और पहला पद, धन्य है वे जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलते, न पापियों के मार में खड़ा होता, न ठट्ठा करने वालों की मंडली में बैठता है, परंतु वह तो परमेश्वर की यहोवा से प्रसन्न रहता है और उसकी व्यवस्था पर रात दिन ध्यान करता है। तो जब हम ऐसा करते हैं तो हमारी जो अभिलाषाएँ हैं, हमारी जो बुरी बुरी इच्छाएँ हैं, आ, वो मर जाती हैं, फिर हम पर हावी नहीं होते और हम सेल्फ कंट्रोल कर लेते हैं पवित्र आत्मा के द्वारा। जब वचन हमारे जीवन में प्राथमिकता होता है, है ना, प्रायोरिटी ऑफ गॉड्स वर्ड, परमेश्वर के वचन की प्राथमिकता हमारे जीवन में जब आता है तो परमेश्वर हमारी अगुवाई करता है। सो प्रियो, आज हमने देखा विशेष करके कि किस प्रकार से हम अपने आप को सेल्फ कंट्रोल कर सकते हैं। परमेश्वर चाहता है कि हमारा जीवन एक आत्मनियंत्रित, आत्म संयम वाला जीवन हो, ताकि इससे हमारे मसीह जीवन वाले जो विश्वासी भाई बहन हैं, कलीसिया है, हमारा सामाजिक लोग, हमारे घर में और हमारे रिश्तेदारों में, हमारे कलीग्स, हमारे दोस्त यार जब देखते हैं यार वो वो कभी गुस्सा नहीं होता, वो एकदम से सेल्फ कंट्रोल नहीं होता यार, उसका जीवन बिल्कुल आ, बहुत सेल्फ कंट्रोल्ड है। तो कितना अच्छा हो, हो, होता है जब परमेश्वर इन बातों से भी बहुत प्रसन्न रहता है। सो मेरे प्रिय भाई बहनों, आइए हम सीखें आज के इस एपिसोड के द्वारा, इस वचन के द्वारा कि हम प्रार्थना करें कि परमेश्वर हमारे जीवन को अपने नियंत्रण में लेकर के हमारे जीवन को आगे और उसकी महिमा के लिए बढ़ाएँ। So have a self controlled spirit. पवित्र आत्मा द्वारा आत्मनियंत्रित आत्मसंयम जीवन आपके लिए आशीष का कारण ठहरेगा।